सब्सक्राइब कीजिए स्काइ स्टार्ट अप चैनल को और बेल आइकन को दुबाएं लेटेश बिजनिस आइडिया आज के लिए हलो दोस्तों मैं शोरी स्काइ स्टार्ट अप के नए एफिशूड में आप तक वागत करता हूं हाँ आज एक लोगों को मतलब जो पहले वर्किंग था अभी के मुकाबल है ना की थोड़ा कोच्छली नहीं पढ़ता है पहले MS का वर्क था पहले MS वर्क कराते थे लोग बाग तो उसमें थोड़ा कॉस्टली और हो था लेकिन अभी उसके मुगाबले कॉस्टली कम पड़ रहा है इसलिए लोगों ने MS का उसका SS का वर्क और यह अल्मॉनियम का वर्क सब अपने घरों में कराना शुरू कर दिया है सिर्ण अगर कोई व्यक्ति अस्टील स्टार्ट करना चाहें तो उसे कितनी जरूरत होगी कि बज़रत होगी जरूरी है तो उसके लिए पर प्र करने के लिए आपको benefit होता सब्सक्राइब दूसरे उससे भी मगारा हो दूसरी सिटी से मतलब जैसे कि अपने स्टेट से अलग तो वह भी आने में बेनिफिट है कि आपको मिल जाएगा मेटिरियल जमीन के कम से कम कितनी जमीन होनी चाहिए इस काम के लिए जमीन जो आपको तो मिल लंत्रों को जाएगा मिलम जैसे ऐसे की डिया है सुरी कर दोती जमीनिमऌ मैं इसके एरिय के लिए लगबग4ारी सिट का आपको फ्रेंट चाहिए उसके अलावा कम inspirat propagate का जये आए अडरु़को चाहिए इसे में चाहिए जासे इस से रेलिंग हो गईए को ऐस वागैरा की रेविंगों फिरफंट फ्लोर से प्लोर पर रेलिंग घो तो लंबाई तो साफ से कितना जगा सा कितना ही जतना सकते हो सकता है उतने जदा इसे जादा से पाइद मैं इसमेंसरा प्रिद्द कर लीजिए माल कहां से आता है रो मेटिरियल जो आप बोलते हैं रो मेटिरियल हम तो जाजातर हिसार सही लेते हैं लेकिन गाजियाबाद में जहां से अपना रिजनेवल प्राइज जहां से मिल जाते हैं महीं से पिक अप कर लेते हैं गाजियाबाद यही सार अपना दो प्लांट वगए सब्सक्राइब करते हैं लेकिन उसमें हमारे ट्रेडिंग काम है जी ट्रेडर्स भी है कि अपना होलसेल डिटेल भी है सब्सक्राइब करते हैं हमारे पास अपनी मैनुफेक्ट्रिंग क्या क्या चीज आप बनाते हैं यहां पर इस्टील के रेलिंग वगरा होती इस्टील में जो भी हो आपको कुछ भी गेट वगरा हो पार्टिशन हो जैसे अभी ऑफिस कंट्रक्ट कंसक्ट किया हुआ सब सब्सक्राइब करने के लिए अपको दिखा सकता हूं यह राउंड करने की मशीन यह मिलेगा आपको इसमें हर तरह का साइज चकोर या गोल जो भी साइज आपको राउंड करने यह इसी से करते हैं इसका अलग अलग डालने होते हैं तो यह बाँर करते हैं यह इसके बात होगी इसके बाद इसके कुट्टिंग वगएरा आपना अपना कटर वर्क करता है काफी बड़ा रोल है इसका में लाइट तो चाहिए है इस नहीं कर सकते आप अच्छा अगर जैसे बाग जाए तो इन्वेटर वगरे से काम चल जाएगा या जन्रेटर यूज करना पड़ेगा जो हम रखते हैं बिल्कुल अपने पास वो यूज करना पड़ेगा इन्वेट इन्डो अलग अलग पार्ट से जोड कर बनाई है इसे जोड़ने के लिए किन चीजों का इस्तिमाल करें इन्हें जोड़ने के लिए सब्सक्राइब यूज करते हैं आपके कहने का मलब है तीन-चार मशीने की जरूत होगी होगी राउंड करने वाली कटिंग की बैल्डिं जैसे अभी हमने बैंड किया है सब इसी में किया सारफ बाई मशीन सब सर जैसे आज कल काफी सुन्दर सुन्दर रेलियां चल रही है ओफिस में मौल वगरा में काफी अच्छी तरह की रेलिंग बनाते हैं तो वो किन चीजों से बनाते हैं वो बताई एक बारा में उसमें अलग अलग तरीके के डिजाइंस आते हैं यह वी मिल जाएगा आपको स्वास्टेश ये जैसे काफी सुन्दर डिजाइन डाला हुआ है तो कि यह डिजाइन आप डालते ही रेलिंग आता है रेडिमेट पास रेडिमेटीस जिसको बनाना तो उसको पर ही लगा देते हैं जैसा जिसको चाहिए वैसा बना देते हैं बिल्कुल सर और किन चीजों का इस्तिमाल किया जाता है जैसे हम देख पा रहे हैं आपके पीछे काफी तरह के आइटम से इसमें यह थोटे-छोटे इसको बोलते हैं कंचा जैसे कंचा है इसका क्या इस्तिमाल सर इसका इसका इस्तिमाल सर यह है कि यह पाइप को होल्ड करने के लिए होता है यह इसी में इसी मैट्रियल में यूज होता है लगाया जाता है और यह फिर बात को पाइप होल्डर बोलते हैं इसको एक तरीके जी म चुब को लगाने के लिए यह सारे बात हो गई आप आप आइटम्स मनाते हैं तो यह सारे आइटम्स बनाने के लिए क्रुद्ट आप देते हैं यह कहीं पर नहीं से देते हैं यहां यहां पर जितने भी बनाने के लिए ट्रेनिंग हम ही देते लेकिन उसमें यह है कि एक दो बंदा तो बिल्कुल ट्रेंड हुआ है वह ही रखते हैं क्योंकि जो लेपर और ठीकने वाले वह बंदे अलग है अपना वह जो काम करने जो लड़के हैं वह सब अपना अलग सीखने सब्सक्राइब कर सकते हैं कि जल्दी से जल हो पाए यह नहीं कि आपने तयार कर दिए चीजे तयार कर दी लेकिन वहां फिट करने होंगे तो फिट करने के लिए आप लेवर भीजते हैं या क्या करते हैं अवह लेजाने के लिए और दिखकत आती कि ट्रांसपोर्टेशन में कि कैसे लेकर जाया उसको कैसे तो इसलिए वह वर्क महीं पर जाकर करना पड़ता है सब्सक्राइब करने में तो इसमें कुछ नहीं कह सकते स्टार्ट आप कितने से कर लिए मिनिमम एक रेंज मार लिए कम से कम आपको एक लाग रुपए पचास जार रुपए मिनिमम बाकी उपर को आप कितने सट आप कर लिए से किलेट में फिर तो मैक्सिमुम एक लाक सकते हैं लेकिन अगर बात करें तो इसमों मुनाफ़ा कितना पर संटा हो सकता है तो मुनाफ़ा सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे तो यह जो है वह उसमें लेबर आपको उसी में इंक्लूड़ेट है अच्छा नावेद जी जैसे कोई स्टार्ट करना चाहिए तुम कैसे पहचान करेगा इस्टील की क्वालिटी का कि आज कल कि लोही की मात्रा भी बढ़ा देते हैं कुछ लोग स्टील में तो पहचान कैसे क होता कि स्टील में भी मिनियम चार पांच तरीके क्वालिटी आती इसमें जो ग्रेडिंग सिस्टम होता इसका एक 202 304 316 320 325 सारे सिस्टम होते हैं लेकिन जो मेंली हमारे इदर जो साइड में चलता हो ति 202 304 तो इसे पहचाना इसकी नॉलिज लेना इसकी नॉलिज होना बहुत ज़रूरी है कभी आप इंवेस्टमेंट करो उसमें कभी आपको कुछ मेटिरियल खराब मिल जाए कहीं से कुछ लोकल मिल जाए कुछ ऐसे दिक्कत आती उस दिक्कत को फेस्टना करके यह नॉलिज होनी चाहिए को इसलिए मैं आपको दिखाता हूं कि इसमें दो त 304 और बढ़ी अकॉलिटी में तो यह इसी का नॉलिज होना इसी की वह पता करना यह चीज आपको पता होनी चाहिए नहीं तो इसमें दिक्कत आएंगी फिर की पतनी आपको मेटिरियल खराब मिल जाए क्या मिल जाए तो इन्वेस्टमेंट करने से पहले सोच लेने जाए क कि कम से कम क्या मेटिरियल कहां से खरीद रहे क्या ले रहा है तो इसमें बहुत सारे सिग्रेट होते हैं तो सब की नॉलिज होने जरूरी है ऐसा नहीं कि बिना नॉलिज विदाउट नॉलिज आप कहीं से भी कुछ भी मैटिरियल उठाके कि वह सब ले आए और वह आप फे में तो आपको सब भेले कोई नहीं कि कुछ भी डिजाइन आप बनवाना चाहते हैं गेड्ट वगेरा अलमुनियम वर्क, एमेस वर्क सब अब लीविल है हमारे पार्क ये थे हमारे साथ नावेद अक्तर जी जिन्होंने स्टील वर्क के उपर हमें जान कर दी नमस्कार नावेद जी नमस्कार जी